नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सत्यब्रत सॉन्ग राइटर। आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं मुखड़े मे दुसरा लाईन कैसे लिखा जाता है। अगर आप दो लाइन का मुखड़ा लिख रहे हैं तो दूसरा लाइन आपको अगर नहीं आ रहा है तो वही मैं आपको आज इस वीडियो में बताने वाला हूं कि मुखड़े मे दुसरा लाईन कैसे लिखा जाता है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो। बहुत गरम बा हमारे हीटर, बहुत गरम बा हमारे हीटर, आके ठंडा करा हो फीटर, आके ठंडा करा हो फीटर। दोस्तों मैंने आपको गाकर सुना दिया जो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। तो दोस्तों जैसे लिखा है बहुत गर्म बा हमारे हीटर, आके ठंडा करा हो फीटर। फिर लिखा है पानी न कम करी बीस लीटर, फेल हो जाई तोहर हो मीटर, हमर व्याख्या करा हो कीटर, आके ठंडा करा हो फीटर। तो दोस्तों जब हमने लिखा था बहुत गर्म बा हमार हीटर, तब उसके बाद हमने चार लाइन बनाया एक्स्ट्रा में, पानी न कम करी बीस लीटर, फेल हो जाई तोहर हो मीटर, हमर व्याख्या करा हो कीटर, आके ठंडा करा हो करा हो फीटर। तो हमने चार लाइन लिखा, तो हमने इसमें से चुना एक लाइन। वो कौन सी लाइन हमने चुना, आके ठंडा करा हो फीटर, यही लाइन हमने चुना, क्योंकि हमने ये चार लाइन लिखा ताकि इसलिए लिखा कि जो इसमें से पसंद आएगा उसी लाइन को हम मुखड़े मे दुसरा लाईन लिखेंगे। तो दोस्तों अगर आप भी अगर दो लाइन का मुखड़ा अगर बना रहे हैं तो आप पहला लाइन अगर लिख लिए हैं, अगर दूसरा लाइन नहीं दूसरा लाइन नहीं लिख पा रहे हैं तो आप क्या कीजिए, मुखड़े का जो पहला लाइन है उससे संबंधित उसी के सेम में, जैसे मैं यहाँ चार लाइन लिखा हूँ वैसे ही आप बना लीजिए चार पांच लाइन, ठीक है, आगे, और उसमें से एक लाइन आपको अपना चुन लीजिए और चुनने के बाद मुखड़े मे दुसरा लाईन बैठा दीजिए, ठीक है। ऐसे आप चार पांच लाइन अगर लिख कर बैठाते हैं तो आपको आ, मतलब टेंशन नहीं रहेगा, गलती नहीं होगी, ठीक है। जो अच्छा लगेगा वो आप सजा देंगे, ठीक है। Okay thanks.